Hello and welcome to the Polity Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के सेशन में हम लास्ट वीक मतलब 10 से 16 जून के बीच में जो भी पॉलिटी की करंट की घटनाएं रही हैं, हाईलाइटेड रही हैं, उनको कवर करने वाले हैं। इस वीक आप देखेंगे कि जो दो चार न्यूज़ है वो इंडिजीनियस न्यूज़ है, यानी इंटरनेशनल रिलेशन से न्यूज़ नहीं मिलेगी आपको। मेनली दो चार इंपॉर्टेंट ऐसी घटनाएं हुई हैं जो आपके मतलब की जो इंडिया के अंदर पॉलिटी के सेक्शन में हुई है। तो चलिए let's have a news at a glance, क्या क्या इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स रही उनको पहले देख लेते हैं। सबसे पहली न्यूज़ जन समर्थ पोर्टल से रिलेटेड है। लास्ट वीक एक इम्पॉर्टेंट गवर्नमेंट के द्वारा डिजिटल पोर्टल लॉन्च किया गया जिसका नाम है जनसमर्थ। तो क्या है जनसमर्थ पोर्टल, इसके क्या बेनिफिट्स हैं और इसका क्या इंपॉर्टेंस है वो देखेंगे। सेकेंड न्यूज़, एक उम्मीदवार एक निर्वाचन क्षेत्र की मांग। जी हाँ, एक मांग उठी है कि एक कैंडिडेट एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी से लड़े, तो ये मांग क्यों उठी और वर्तमान प्रावधान क्या है, इस पर नज़र डालेंगे। अगली अगली न्यूज़ जो है वेस्टर्न जोनल काउंसिल यानी कि पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की 25वीं बैठक आयोजित की गई दमन एंड दीव के दीव में, तो उसके बारे में ये न्यूज़ है। हम देखेंगे कि ये बैठक के क्या मुख्य पहलू हैं और जोनल काउंसिल्स का मतलब क्या है, स्टैटिक पार्ट में उसको देखेंगे। और लास्ट जो न्यूज़ है वो एक इंपॉर्टेंट सर्वे से रिलेटेड है, वो है आपका national e governance service distribution survey यानी कि राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सेवा वितरण आकलन 2021। क्या है ये सर्वे और इसके क्या आंकड़े सामने आए हैं, आपकी क्या इंपॉर्टेंस का है, उसे हम देखेंगे। तो चलिए एक एक करके हम एक एक न्यूज़ पर बढ़ते हैं। सबसे पहले जनसमर्थ। तो जनसमर्थ जैसे कि मैंने अभी आपको कहा एक तरह का डिजिटल पोर्टल है, गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च किया गया और इसे वित्त मंत्रालय यानी कि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है। ये जो पोर्टल है इसका मुख्य जो उद्देश्य है वो ये कि गवर्नमेंट की ऐसी जितनी योजनाएं हैं जिसके ज़रिए गवर्नमेंट या दूसरे सेक्टर्स लोगों को लोन प्रोवाइड करते हैं, ऐसी योजनाओं को हम कहते हैं क्रेडिट लिंक्ड स्कीम्स। ठीक है, मतलब ऐसी योजनाएं जिसके ज़रिए आप गवर्नमेंट की ऐसी योजना जिसके ज़रिए आप या तो सरकार से या सरकार से लिंक किसी बैंक से या प्राइवेट सेक्टर से लोन ले सकते हो अपने किसी काम के लिए। वो काम आपका पर्सनल बिजनेस हो सकता है, एग्रीकल्चर हो सकता है या कोई भी दूसरी चीज़ हो सकती है। तो गवर्नमेंट आप जानते हैं कि अपनी सोशलिस्टिक स्कीम्स के ज़रिए या पीपीपी मॉडल के ज़रिए ऐसी कई सारी स्कीम्स लेती है जिसके ज़रिए वो कुछ पर्टिकुलर बेनिफिशियरीज़ को लोन प्रोवाइड करती है। अब ऐसी योजनाओं का अगर आपको फ़ायदा उठाना रहता है तो कंसर्न जो भी ऑफिसेज होते हैं या कंसर्न वेबसाइट्स होती हैं आपको वहाँ पे अप्लाई करना पड़ता है। हर योजना के लिए अलग वेबसाइट, अलग ई पोर्टल, अलग विभाग, है ना। तो आपको लोन के लिए अप्लाई करना है, उस फैसिलिटी का लाभ लेना है, तो आपको अलग अलग दर दर भटकना पड़ता है। तो बस इसी चीज़, इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये जन समर्थ योजना शुरू की इन्होंने। ये एक तरह का डिजिटल पोर्टल है जिसमें ऐसी सारी जो क्रेडिट लिंक्ड स्कीम है जिसके ज़रिए आप लोन ले सकते हो अलग अलग सेक्टर से या गवर्नमेंट से, उनको एक पर्टिकुलर जगह पे इकट्ठा करके रख दिया। आप जन समर्थ पोर्टल खोलिए और आपको इनमें से जिस भी स्कीम के ज़रिए क्रेडिट लेना है, यानी कि आपको उधार लेना है, आप जन समर्थ पोर्टल के ज़रिए उधार ले सकते हैं। आपको अलग अलग वेबसाइट या अलग अलग विभागों में भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। समझ में आ रही बात? तो ऐसी तेरह क्रेडिट लिंक्ड स्कीम्स जो गवर्नमेंट द्वारा चलाई जा रही है, जिसमें लोग उस स्कीम का फ़ायदा उठा करके उधार लेते हैं, उन सभी क्रेडिट लिंक्ड स्कीम को इस पर्टिकुलर पोर्टल में डाला गया जिसका नाम है जन समर्थ। बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है, एक बहुत इंपॉर्टेंट योजना है। एक तरह से सरकारी फैसिलिटीज़ को एक आपके डोर स्टेप तक लाकर ये खड़ी कर देगी। लोग जो सरकारी फैसिलिटीज़ का फ़ायदा नहीं उठा पाते थे, अब एक जगह इकट्ठा अगर ये सारी आपकी क्रेडिट स्कीम्स हो जाएंगी तो आप एक स्टेप में इनमें से किसी भी चीज़ को एक्सेस कर पाओगे। ठीक है, तो देखिए ये जो तेरह क्रेडिट लिंक स्कीम है, ये मेनली चार कैटेगरीज की स्कीम है, जो कि शिक्षा से संबंधित तीन ऐसी स्कीम्स है जो एजुकेशन से संबंधित है, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित तीन स्कीम्स हैं, बिजनेस से संबंधित छः स्कीम्स हैं और लाइवलीहुड या आजीविका से संबंधित एक स्कीम है। ठीक है, मैं अभी आपको अगली स्लाइड में वो पर्टिकुलर पूरी तेरह स्कीम्स के नाम भी बता दूंगी कि किन किन स्कीम को जन समर्थ पोर्टल से लिंक किया गया है। आप सेक्टर याद रखो कि तीन जो है एजुकेशन वाली स्कीम है, तीन जो है एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, छः स्कीम बिजनेस स्टार्ट करने से रिलेटेड ये जो लोन प्रोवाइड करते हैं उससे है, और एक लाइवलीहुड से संबंधित या आजीविका से संबंधित स्कीम है जिससे इसे लिंक किया गया। कोई पर्टिकुलर ऐसा नहीं है कि एक पर्टिकुलर वर्ग ही इसका फ़ायदा उठा सकता है। इन पर्टिकुलर स्कीम्स में अगर आप देखेंगे तो जो भी लाभार्थी हैं, जिसमें करीब करीब हर तबका आ जाता है, कोई बिजनेस स्कीम का फ़ायदा उठा सकता है, कोई आजीविका स्कीम का फ़ायदा उठा सकता है, कृषि की कुछ स्कीमें कुछ लोगों के लिए, शिक्षा की कुछ स्कीमें कुछ लोगों के लिए, इस तरह से एक जनरलाइज तरीके से ये पोर्टल बनाया गया है जिसका फ़ायदा कोई भी उठा सकता है। ऐसा नहीं कि कोई विशेष वर्ग विशेष के लिए या एक जाति विशेष के लिए या जेंडर विशेष के लिए बनाई गई है, ठीक है, या आय वर्ग के लिए बनाई गई है, ऐसा कुछ भी नहीं, ये सभी के लिए पोर्टल बनाया गया है। ठीक है, तो ये स्कीम जिन भी लोगों को टारगेट करती है वो स्कीम का फ़ायदा उठाने वाले जन समर्थ का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, इस पोर्टल से छात्रों, किसानों, व्यापारियों, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम, ठीक है, यानी कि स्मॉल मार्जिनल और जो आपके मीडियम कैटेगरी की इंडस्ट्रीज होती हैं, के साथ साथ उद्यमियों के जीवन में सुधार होगा तथा स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र में भी मदद मिलेगी। दरअसल आप जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं थर्टीन क्रेडिट लिंक योजनाएं हैं जिसमें लाभार्थियों को और उधारदाताओं को एक साथ कनेक्ट कर दिया गया।
मतलब जाहिर सी बात है आपको उधार देने वाले भी इससे जुड़े होंगे तो उनके लिए अपने जो लोन्स हैं उनको डिसबर्स करना भी आसान हो जाएगा और आपको उन लोन को हासिल करना भी आसान हो जाएगा। तो ऋण देने वाले एंटिटीज़ हों या ऋण लेने वाले आम लोग हों, सभी के लिए सुविधाजनक हो जाएगा। तो चाहे उद्योग हों, किसान हों, यानी जो लाभार्थी हैं या जो लोन डिसबर्स कर रहे हैं, उन सभी के लिए एक ईजी वे बना दिया गया इस पोर्टल के ज़रिए। ठीक, इस पोर्टल को लॉन्च करने का उद्देश्य कई क्षेत्रों में समावेशी वृद्धि और विकास को प्रोत्साहित करना है। भाई इसके अलग-अलग पहलू हैं जो इसके इंपॉर्टेंस को बताते हैं। कल को मान लीजिए आपकी योजनाओं में ये योजना आ जाती है तो ये जो दोनों पॉइंट्स दिए गए हैं इसके ज़रिए आप इसके इंपॉर्टेंस को बताएंगे। एक तरह से ये इंक्लूसिव डेवलपमेंट को, इंक्लूसिव आपकी ग्रोथ को बढ़ावा देता है, क्योंकि अगर ये अलग-अलग जगह बिखरी हुई रहती थी तो अक्सर लोगों तक इसका फ़ायदा नहीं पहुंच पाता था और ऋणदाताओं को भी ऋण डिसबर्स करने में दिक्कत होती। तो जाहिर सी बात है आपने एक ईजी पोर्टल बना दिया, सिंगल विंडो बना दिया, वन स्टॉप गेटवे बना दिया, तो इस तरह से ऐसा हो गया कि इंक्लूसिव ग्रोथ एंड डेवलपमेंट देखने को मिलेगा और हर वर्ग को, हर वर्ग को इसका फ़ायदा आसानी से मिलेगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि सुशासन का मूल पहलू नागरिक केंद्रित शासन को ये पोर्टल प्रोत्साहित करता है। तो देखिए इस पर्टिकुलर पोर्टल को लॉन्च करते हुए प्राइम मिनिस्टर ने इसके ज़रिए सबसे इम्पोर्टेंट टारगेट जो रखा वो था गुड गवर्नेंस। आप लोगों के पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में एक टॉपिक है गुड गवर्नेंस, सुशासन। तो जब आप उस सुशासन के टॉपिक को पेपर थ्री पार्ट टू के लिए प्रिपेयर करें और उसके आप एग्जाम्पल देने की कोशिश करें कि गुड गवर्नेंस करने के लिए गवर्नमेंट किस तरह की योजनाएं लाती है, तो उसमें आप इसका एग्जाम्पल दे सकते हैं। ये क्या कर रही हूँ मैं, डायनेमिक पार्ट को आपके स्टैटिक से लिंक कर रही हूँ, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने इस पर्टिकुलर जन समर्थ पोर्टल को सीधा सीधा गुड गवर्नेंस का एक इनकरेजिंग एग्जाम्पल बताया है। तो सुशासन जिसमें पर्टिकुलरली गवर्नमेंट का जो मोटिव होता है वो ये कि जो भी आपके शासन है वो गवर्नमेंट ओरिएंटेड कम हो, पब्लिक ओरिएंटेड ज़्यादा हो। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं नागरिक केंद्रित शासन हो, ना कि सरकार केंद्रित शासन। तो देखो गुड गवर्नेंस की जब भी आप थ्योरी पढ़ोगे तो उसमें यही है कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की भागीदारी होती है, योजनाएं ऐसी बनाई जाती हैं जिसमें सरकार और सरकार की सुविधाओं से ज़्यादा आम लोग, नागरिक, पब्लिक, उनकी सुविधाओं को देखा जाए, उनके दृष्टिकोण से सुविधाएं बनाई जाए, उनके दृष्टिकोण से योजनाएं बनाई जाए, तो ऐसे शासन को हम गुड गवर्नेंस कह सकते हैं। गुड गवर्नेंस एक टॉपिक है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की जिसके बहुत सारे टेनेट्स हैं, बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, ठीक है। उनमें से एक है कि आपका जो शासन होना चाहिए वो नागरिक केंद्रित होना चाहिए। तो पर्टिकुलरली सुशासन के इस टेनेट को टारगेट किया प्रधानमंत्री मोदी ने जब इस पर्टिकुलर पोर्टल को लॉन्च किया। उन्होंने कहा कि भाई हम जानते हैं कि सुशासन का एक इम्पॉर्टेंट पहलू है कि जो शासन है वो नागरिक केंद्रित होना चाहिए, ऐसा शासन हो जिसमें नागरिकों की सुविधाओं का ज़्यादा ख्याल रहना चाहिए, ना कि सरकार की सुविधाओं का।
सरकार के लिए कितना इजी है डिसबर्स करना, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना चाहिए कि नागरिकों के लिए उस स्कीम का फ़ायदा उठाना कितना आसान है। तो कुल मिलाकर के इन्होंने ये कहा कि हमारा ये जो स्टेप है ये सुशासन के इस एलिमेंट सिटीजन ओरिएंटेड एडमिनिस्ट्रेशन को बढ़ावा देता है। ठीक है, तो याद रखिए आपको जन समर्थ क्या है ये तो पूछा ही जा सकता है, कितनी स्कीम इसमें लिंक्ड है ये भी पूछा जा सकता है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है ये भी पूछा जा सकता है, कितने सेक्टर्स की स्कीम को इसमें इंक्लूड किया गया ये भी पूछा जा सकता है। ये तो है आपका डायनेमिक पार्ट, और इसको सीधा सीधा क्योंकि अपनी इस पोर्टल के भाषण में ही उन्होंने सुशासन वर्ड का इस्तेमाल करके इसका इंपॉर्टेंस बता करके सुशासन से इनको लिंक किया, तो आपका स्टैटिक पार्ट में पबैड में जो सुशासन वाला पार्ट है उसके जब आप नोट्स बनाएं तब आप इसको उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। ठीक है, सो that is it. आपके डायनेमिक पार्ट में जनसमर्थ में इतनी बातें। अब मैंने जो कहा था कि जो तेरह स्कीम्स हैं हमने सेक्टर्स तो देख ली, अब हम सीधा सीधा वो तेरह स्कीम्स जो है इसको देख लेते हैं। आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या उसको नोट डाउन कर सकते हैं सिर्फ आपके स्टैटिस्टिक्स के लिए। ठीक, so these are the thirteen schemes. अगर मान लीजिए थोड़ा सा फॉन्ट इसका छोटा है because ये एक साथ नहीं आ रही थी करके थोड़ा सा फॉन्ट मैंने छोटा रखा है, तो मैं एक बार रीड आउट कर देती हूँ। आप स्क्रीनशॉट लेकर के जूम भी कर सकते हैं, आप चाहे तो मैं रीड आउट कर रही हूँ तो आप साथ ही साथ लिख भी सकते हैं। देखो कल को प्रॉब्लम्स में पूछ सकता है कि जन समर्थ में कौन सी योजना को जोड़ा गया कौन सी नहीं। ध्यान में ये रखना कि जितनी योजनाएं हैं या तो वो कृषि से संबंधित होगी या एजुकेशन से संबंधित होगी या बिजनेस ओपन करने से संबंधित होगी या लाइवलीहुड की होगी। तो एक बार रीड कर देती हूँ मैं। Central sector interstate subsidy scheme, दूसरी है पढ़ो प्रदेश, तीसरी है doctor Ambedkar central sector scheme, चौथी है agri clinic and agri business centre scheme, agriculture marketing infrastructure, agriculture infrastructure fund, prime minister employment generation programme, weaver Mudra scheme, Pradhan Mantri Mudra Yojana, Pradhan Mantri street vendor Atmanirbhar Nidhi Yojana, self employment scheme for rehabilitation of manual scavengers, stand up India scheme, Deen Dayal Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission NRLM जिसको हम कहते हैं। तो इसमें आप कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम जो पहले से पढ़ते आ रहे हैं जैसे कि मुद्रा योजना या नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन, मैंने कहा था ना एक आजीविका से संबंधित है, बाकी बिजनेस से संबंधित छः हैं, फिर आपकी कृषि से संबंधित है और एजुकेशन से संबंधित है। ये आपकी तेरह योजनाएं जिससे लिंक की गई हैं, तो आपकी डायनेमिक पार्ट के लिए इसे याद रखें। ठीक, तो ये थी फर्स्ट न्यूज़। चलिए अब हम मूव ऑन करते हैं सेकेंड न्यूज़ में। तो भाई सेकेंड न्यूज़ सीधा सीधा इलेक्शन से संबंधित है। भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त, इंडिया का जो सेंट्रल इलेक्शन कमिश्नर है या central election commission on all आप कह सकते हैं, उनके तरफ से एक सिफारिश आई है, एक राय आई है भारत के न्याय मंत्रालय को कि आप लोकसभा और विधानसभा चुनावों में एक उम्मीदवार को एक ही सीट से चुनाव लड़ने का प्रावधान बनाएं।
क्या कहा मैंने? लोकसभा और विधानसभा चुनाव में एक उम्मीदवार एक ही सीट से चुनाव लड़े, ऐसे प्रावधान होने चाहिए, ना कि वैसे जैसे अब तक थे। तो बात आती अब तक कैसे प्रावधान थे, ये प्रैक्टिकली हर कोई जानता ही है कि जब भी लोकसभा चुनाव होते हैं या विधानसभा चुनाव होते हैं तो एक कैंडिडेट एक से ज़्यादा सीटों के लिए लड़ सकता है, ये एक से ज़्यादा सीटों से लड़ सकता है। आपने ऐसे कई एग्जाम्पल देखे। लास्ट लोकसभा चुनाव में आपने देखा था कि राहुल गांधी वायनाड से भी खड़े हुए थे और अमेठी से भी खड़े हुए थे। उसके पहले लोकसभा चुनाव में आपने देखा था कि नरेंद्र मोदी वडोदरा से भी खड़े थे और वाराणसी से भी खड़े थे। तो ये आपने लोकसभा में भी देखा होगा और अपने अपने क्षेत्रों में हमने छत्तीसगढ़ में भी ऐसे कई बार देखा है कि एक पर्टिकुलर विधायक एक से ज़्यादा विधानसभा सीटों से खड़ा हो सकता है। ये सभी जानते हैं मेरे ख्याल से, प्रैक्टिकली अगर आपने नहीं भी पढ़ा होगा तो भी आप जानते होंगे कि एक से ज़्यादा सीटों से खड़ा हुआ जा सकता है जनरल इलेक्शंस में। जनरल इलेक्शन मतलब या तो लोकसभा या तो विधानसभा, ठीक है, ऐसा है प्रावधान, सभी जानते हैं। तो इस प्रावधान में इन लोगों ने ये सिफारिश की है, चुनाव आयोग ने ये सिफारिश किया है कि भाई इस प्रावधान को बदल दिया जाए और ये प्रावधान बनाया जाए कि एक ही सीट से कोई एक खड़ा हो सकता है, एक से ज़्यादा सीटों से नहीं। ठीक, तो एक सिफारिश इस चीज़ से संबंधित आई है चुनाव आयोग की, और दूसरी सिफारिश आई है कि भाई ये जो मीडिया में एग्जिट पोल और ओपिनियन पोल होता है ना, इसको बैन कर दिया जाए, प्रतिबंधित कर दिया जाए। मेरे ख्याल से आप में से जितने लोग देख रहे हैं इस वीडियो को, आप में से कई लोग इससे सहमत होंगे। कई बार जब भी चुनाव के समय एग्जिट और ओपिनियन पोल आते हैं, आप में से कई लोग बोलते भी होंगे कि यूँ क्यों दिखाता है, क्योंकि हम जाहिर सी बात है जानते हैं कि एग्जिट और ओपिनियन पोल से बहुत ज़्यादा जो जनमत है वो प्रभावित होता है, है ना। एग्जिट पोल और ओपिनियन पोल जो है, ओपिनियन पोल में तो ऐसा होता है कि पहले से ही वोट डालने के पहले ही अगर मुझे मान लीजिए मैं एक अनअवेयर इंसान हूँ और मुझे नहीं पता कि मुझे किसको वोट डालना है, पर मैंने ओपिनियन पोल देख लिया तो मुझे पता लगेगा कि यार किस तरफ रुझान है, तो मैं चाहूँगी कि मैं अपना वोट ज़ाया ना करूँ, तो मैं जाकर क्या कर देती हूँ, उसी पार्टी पर वोट डालती हूँ जो ओपिनियन पोल दिखा रहा है कि वो जीतने वाली है। देखा है आपने ये चीज़? तो कई बार ऐसा होता है कि हो सकता है हम किसी एक पार्टी को फेवर करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा होता है कि ओपिनियन पोल अपने रुझानों के जरिए लोगों के दिमाग पर एक प्रभाव डालता है कि नहीं भाई इनके जीतने के ज़्यादा चांसेस है, तो जो कोई इस तरफ उस तरफ वोट डालना चाहता है वो भी कहीं ना कहीं अपने वोट उधर डालता है और बाद में जाके वो मीडिया वाले जो है वो सही सिद्ध हो जाते हैं। तो देखो एग्जिट पोल और ओपिनियन पोल की बहुत सारी कमियां हैं, बहुत सारी खामियां, और इसको हम प्रैक्टिकली हर कोई जानते ही हैं। तो चुनाव आयोग ने कहा है कि इस पर भी बैन लगना चाहिए, एक सिफारिश ये, और दूसरी सिफारिश ये कि एक उम्मीदवार एक सीट का प्रावधान होना चाहिए। ये सिफारिशें काफ़ी बार से दी गई हैं, लेकिन हाल में फिर से ये सिफारिश भारत के न्याय और जो कानून मंत्रालय है उसके बाद चुनाव आयोग के पास, उसके पास चुनाव आयोग से गई है, याद रखें। ठीक, तो पहले तो ये देखते हैं हम कि ये जो एक से ज़्यादा सीटों से चुनाव लड़ने का प्रावधान है वो कौन से अधिनियम के तहत है। पहली बात तो जान लें कि कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं ऐसा मेंशन नहीं है, it is nothing related to constitution कि एक कैंडिडेट एक से ज़्यादा जगह से चुनाव लड़ सकता है, ऐसा संविधान में कहीं नहीं दिया गया। बट हाँ, आप जानते हैं कि चुनाव से संबंधित एक इंपॉर्टेंट अधिनियम आया था 1951 में, जिसको हम कहते हैं रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल्स एक्ट, यानी कि जनप्रतिनिधि अधिनियम। आप में से जितने लोग तैयारी कर रहे हैं पीएससी की, यूपीएससी की, आप सभी पॉलिटी जब भी पढ़ते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन में इलेक्शन वाले पार्ट 15 के साथ साथ इस पर्टिकुलर एक्ट को पढ़ते ही हैं, क्योंकि जो बातें संविधान में क्लैरिफाई नहीं की गई हैं उसको आरपीए जो आपका एक्ट है इसमें क्लैरिफाई किया गया है। बहुत सारे ऐसे प्रावधान हैं जो 1951 के इस एक्ट के तहत ही भारत में लागू हैं और आपकी पॉलिटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी इससे बनते हैं। तो भाई इसी एक्ट में ये कहा गया था, याद रखना संविधान में कहीं नहीं कहा गया है कि एक उम्मीदवार एक से ज़्यादा जगह पे चुनाव लड़ सकता है। इसी एक्ट में ये कहा गया था कि एक उम्मीदवार एक से ज़्यादा जगह पे चुनाव लड़ सकता है और इनफैक्ट इसमें तो ये कहा गया था कि कितने भी जगह से लड़ सकता है, मतलब कोई अपर लिमिट तय नहीं की गई थी। 94 से पहले पहले तो ऐसा भी होता था कि एक उम्मीदवार तीन-तीन जगहों से चुनाव लड़ता था, लेकिन 96 में इसमें संशोधन करके अधिकतम 2 कर दिया गया। अ, तक अर्थ, अधिक निर्वाचन क्षेत्रों की अनुमति दी गई थी, मतलब 96 तक के ज़्यादा निर्वाचन क्षेत्रों की अनुमति थी, 96 में इसमें चेंज करके मैक्सिमम 2 कर दिया गया। तो 96 के बाद से आपने जितने विधानसभा लोकसभा चुनाव देखे होंगे उसमें देखा होगा कि एक से ज़्यादा मतलब दो जगहों से खड़े होते हैं, पर इससे पहले ओरिजिनल एक्ट में तो ऐसा था कि एक उम्मीदवार कितने भी जगह से खड़ा हो सकता था। ठीक है, तो भाई इसमें चेंज तो पहले भी किया गया। ओरिजिनली ऐसा था कि ज़्यादा क्षेत्रों से खड़े हो सकते हैं, 96 में बोला गया कि दो क्षेत्रों से खड़े हो सकते हैं। अब ये लोग कह रहे हैं कि इनको आप एक ही उम्मीदवार को एक ही सीट में रिस्ट्रिक्ट करो। ठीक है, तो पहले तो ये एक्ट ध्यान में रखना, फिर 96 का इस एक्ट में किया गया संशोधन याद रखना, और बहुत इंपॉर्टेंट है वो धारा याद रखना जिस धारा के तहत ये प्रावधान है। आरपीए एक्ट की सेक्शन 33 क्लॉज नंबर 7 में ये चीज़ लिखा गया है कि एक उम्मीदवार एक से ज़्यादा चुनाव क्षेत्रों से चुनाव लड़ सकता है। तो जो ऑब्जेक्शन उठा है, जो सिफारिश आई है, ये आरपीए एक्ट के इसी पर्टिकुलर सेक्शन से रिलेटेड आई है, सेक्शन 33(7। ठीक है, तो ये तो हो गई स्टैटिक बात। अब बात आती है कि इसमें चुनाव आयोग को दिक्कत क्या है, क्यों ये एक सीट से लड़ने की बात कर रहे हैं। बात यह है कि इनका ये कहना है कि वैसे भी संवैधानिक रूप से ये चीज़ तो तय है कि जो डबल मेंबरशिप होती है, डबल मेंबरशिप, वो निषेध है, मतलब मना है। कोई भी एक इंसान एक साथ दो सीटों को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। रिप्रेजेंट मतलब जीत कर दोनों जगहों से सांसद या दोनों जगहों से विधायक नहीं बन सकता। आप ये जानते ही हैं, हम पढ़ते भी हैं पॉलिटी में, अगर आपने कभी मेरे पुराने लेक्चर्स देखे हों या आपने मुझसे पढ़ा हो या खुद से भी पढ़ा हो तो आप इस चीज़ को जानते ही हैं। जब आप लोकसभा राज्यसभा पढ़ते हैं, विधानसभा पढ़ते हैं, तब उसमें हम पढ़ते हैं इस चीज़ के डिस्क्वालिफिकेशन के ग्राउंड में पढ़ते हैं कि डबल मेंबरशिप बैन है। एक व्यक्ति एट अ टाइम या तो विधानसभा या विधान परिषद या लोकसभा या राज्यसभा, इन चारों में से किसी एक हाउस की एक सीट से ही मेंबर रह सकता है। वो पैरेलली दो हाउस या एक हाउस की दो सीट से भी मेंबर नहीं रह सकता। मतलब कोई भी एक व्यक्ति ऐसा नहीं हो सकता कि वो विधायक भी हो और सांसद भी हो, ठीक है, या तो वो विधायक होगा या सांसद होगा। और सांसद में भी ऐसा नहीं है कि वो लोकसभा का भी सांसद हो सकता है, राज्यसभा का भी, या तो लोकसभा का होगा या राज्यसभा का होगा। प्लस ये कि वो किसी एक हाउस में एक ही सीट से होगा, मतलब अगर वो चुनाव लड़ता भी है तो उसे एक सीट, अगर मान लीजिए वो दोनों सीट से जीत गया तो उसको एक सीट खाली करनी पड़ेगी। जैसे नरेंद्र मोदी वडोदरा और वाराणसी दोनों से जीत गए थे तो उन्होंने एक सीट खाली कर दी थी, याद रखिए, है ना, वडोदरा की सीट खाली कर दी थी, वाराणसी की सीट ली थी। तो ये तो है कि अगर आप जीतते भी हैं तो आप दोनों सीट को सभा में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, आपको एक सीट खाली करनी पड़ेगी। ये प्रावधान सबको पता है, नहीं पता तो गांठ बांध लो, एक बार जाकर के बुक से रिवाइज करिए इस चीज़ को। डबल मेंबरशिप निषेध है। आप एट अ टाइम जो राज्य स्तर के दो हाउस होते हैं, विधानसभा, विधान परिषद, और केंद्र स्तर के जो दो हाउस होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा, इन चार में से किसी एक हाउस के ही मेंबर रह सकते हैं और एक हाउस की एक ही सीट से मेंबर रह सकते हैं। आप एक मेंबर रहते हुए दूसरे हाउस का या दूसरी सीट का चुनाव लड़ सकते हो। आप विधायक रहते हुए लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हो। आप लोकसभा का मेंबर रहते हुए राज्यसभा का चुनाव लड़ सकते हो। लेकिन अगर आप जीत जाते हैं तो आपकी कोई एक सीट खाली कर दी जाएगी, है ना, क्योंकि रूल है कि आप दो जगहों से या दो सीटों से मेंबर नहीं हो सकते। बात क्लियर है ये चीज? तो, तो इनका ये कहना है चुनाव आयोग का, जब ये रूल है ही कि जीतने के बाद आप दोनों कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, तो फिर ये प्रावधान दिया ही क्यों जा रहा है इस प्रतिनिधि एक्ट में? क्योंकि अगर कोई उम्मीदवार दो सीटों से जीत जाता है अपनी, तो जाहिर सी बात है वो एक सीट को चुनेगा, दूसरी सीट खाली हो जाएगी, दूसरी सीट खाली होगी तो वहां पे उपचुनाव होंगे। अब चुनाव चाहे मेन स्ट्रीम हो चाहे उपचुनाव हो, बाई इलेक्शंस हो, खर्चा तो होता है, लोगों के टैक्स का जो पैसा है वही तो लगता है चुनाव में। तो आखिरकार लोगों की जेब काट करके आप फिर से उपचुनाव करा रहे हो, सिर्फ इसीलिए ताकि एक व्यक्ति जो है वो चूज नहीं कर पाया या वो अपना वर्चस्व जबरदस्ती स्थापित करना चाहता था दोनों जगह, और उसने दोनों जगह से उसको टिकट मिल गई, दोनों जगह से खड़ा हो गया वो।
सिर्फ इसलिए आप कि वो एक व्यक्ति जो है वहाँ से हार गया है या वहाँ से जीत गया और वो दोनों सीटों से खड़ा नहीं हो सकता है, दोनों सीट को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, इसलिए आप वहाँ पे उपचुनाव करा रहे हो। उपचुनाव भी एक कॉस्टली प्रोसेस होता है, तो why are you wasting the public money? ये कहना है चुनाव आयोग का कि आप पब्लिक का पैसा क्यों वेस्ट कर रहे हो इलेक्शन करवा कर। जब आप ये रूल ही बना दियो कि डबल मेंबरशिप नहीं हो सकती तो एक ही जगह से अलाउ करो ना, क्या गलत कहा? बिल्कुल सही बात है ये, ठीक है कि एक तो ये उपचुनाव होता है तो उसमें आ, पैसा लगता है, वो पब्लिक का ही पैसा रहता है चुनाव कराने के लिए, एक सीट खाली होती है। दूसरी बात ये कि इस डबल मेंबरशिप या मैं कहूँ दो जगह से चुनाव लड़ने वाले प्रावधान का बहुत ज़्यादा मिसयूज़ हुआ है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, कहीं पर लिखा होगा, मैंने कहाँ लिखा देखना पड़ेगा, ठीक है, ठीक। तो इसमें ये लिखा हुआ है देखो कि चूंकि कोई भी उम्मीदवार दो निर्वाचन क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता, इसलिए इस प्रणाली का विचार अतार्किक और विडंबनापूर्ण है। और इसी में चीज़ बताई गई है कि उपचुनाव में एक तो अतिरिक्त बोझ होता है और दूसरा ये कि इसका बहुत ज़्यादा मिसयूज़ होता है। मिसयूज़ कैसे कि अगर कोई राजनीतिक पार्टी का एक प्रबल कैंडिडेट है तो कई बार राजनीतिक पार्टियां उस कैंडिडेट को दो चुनाव क्षेत्र से खड़े करा देती है ताकि उस पार्टी का दो क्षेत्रों में प्रभाव बढ़ जाए। तो कई बार अपने प्रभाव को विस्तारित करने के लिए भी वो ज़बरदस्ती उस कैंडिडेट को कहीं और से खड़े करवा देती हैं। उनकी एक जीतती हुई सीट तो रहती है, वो दूसरी जगह से भी खड़े करवा दी ताकि वहाँ पे भी प्रभाव पड़ जाए। ये लोग एक तो इस वजह से इसका यूज़ करते हैं, दूसरा आगे जो दूसरी पार्टीज है उनके वोट काटने के लिए, इसमें कोई गलत नहीं है, राजनीतिक रूप से कुछ गलत नहीं है, लेकिन आप एक तरह की एक एनार्किकल सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश करो, क्योंकि आपको पता है आप वहाँ से रहोगे तो नहीं, बस इतना है कि आप अपने एक बड़े कैंडिडेट को वहाँ पे खड़े कर दो ताकि वहाँ पे वोट कट जाए और वहाँ पे एक तरह से मान लीजिए ये जीत भी गए तो उपचुनाव हो तो अपने दूसरे कैंडिडेट को खड़े कर दो और वो जीत जाए। हो सकता है ना ऐसा। अब मान लीजिए इनका ये वाला कैंडिडेट दूसरे जगह से जीत गया तो हमको पता चल गया कि यहाँ पर इस पार्टी का प्रभाव ज़्यादा है, तो फिर से उपचुनाव होंगे तो फिर से इस पार्टी को कहीं ना कहीं मिल जाएगा कोई ना कोई बेनिफिट, भले ही आपने अपना कैंडिडेट दूसरा खड़ा कर दिया। कुल मिलाकर के पॉलिटिकली इस पर्टिकुलर प्रावधान का बहुत मिसयूज़ होता आया, ऐसा चुनाव आयोग कहता है, इस वजह से इस प्रावधान को हटाने की बात की जा रही। समझ में आ रही बात? I hope आप समझ पा रहे हैं कि क्या कहना चाह रही हूँ मैं। जब उपचुनाव होता है, उपचुनाव में क्यों खर्चा करना? जब दोहरा सदस्यता हो ही नहीं सकती तो क्यों चुनाव लड़ने ही देना? मत लड़वाओ ना चुनाव, एक ही जगह से लड़वाओ आप। हालांकि इसको डिफेंड करने वाले कहते हैं कि भाई इससे जो पार्टियां हैं, कैंडिडेट हैं, उनके राजनीतिक अधिकारों का हनन होगा, और जो भी तर्क दिए गए मुझे लगता है कि इसके फेवर के तर्क थोड़े कमज़ोरी हैं, बाकी इसका जो विरोध हो रहा है उसके तर्क काफ़ी मजबूत है। तो बहरहाल एग्जिट पोल, ओपिनियन पोल इनके जो सवाल जवाब सर्वे होते हैं इसमें अक्सर पक्षपात करने के आरोप लगते हैं, आम पब्लिक भी लगाती है, राजनीतिक दल भी लगाते हैं, और आप हमेशा सुनते आते हैं कि एग्जिट पोल और ओपिनियन पोल जो है थोड़े से बायस्ड होते हैं। तो इन आरोपों से मुक्त करने के लिए, ये दिखाने के लिए कि चुनाव फ्री एंड फेयर होता है, इसमें कोई भी तरह की चीज़ प्रभावित नहीं कर सकती, इसलिए एग्जिट और ओपिनियन पोल नहीं होने चाहिए, इनका एक कहना है। और दूसरा, एक कैंडिडेट को एक जगह से खड़े करो, अपने अपने ड्रॉबैक्स को गिनाएं। इन लोगों ने एक रास्ता भी बताया कि आप एकदम से कुछ हटा नहीं सकते तो ऐसा भी कर सकते, जैसे कि उपचुनाव वाली बात में उन्होंने कहा ऐसी प्रणाली, ये सिफारिश आखिरी के जो दो पॉइंट है ना, ये सिफारिश थी इनकी, ऐसी प्रणाली विकसित की जानी चाहिए जिसमें यदि कोई उम्मीदवार दो निर्वाचन क्षेत्रों से चुनाव लड़ता है और दोनों में जीत हासिल करता है तो उसे किसी एक निर्वाचन क्षेत्र के बाद के उपचुनाव कराने का वित्तीय भार वहन करना होगा। मतलब मैं दो सीटों से खड़ी हुई और दोनों से जीत गई और एक सीट को छोड़ दी, तो वहां पे बाय इलेक्शन होगा, तो बाय इलेक्शन कराने का खर्चा मैं उठाऊंगी। हालांकि थोड़ा सा इलॉजिकल लगता है, लेकिन फिर ऐसे कि पब्लिक का खर्चा पैसा करके क्यों हम करें? आपने चूज किया ना उसे, आप एक सीट से खड़े हो, अगर आप चूज करके उसे छोड़ देते हो सीट को, तो अगले इलेक्शन का, बाय इलेक्शन का जो खर्चा है आप उठाओ। ऐसी सिफारिश की चुनाव आयोग ने, याद रखना, ठीक है। और ये पैसा भी तय किया कि कितना होना चाहिए। तो ये कहा है यह राशि विधानसभा चुनाव के लिए पाँच लाख और लोकसभा चुनाव के लिए दस लाख रुपए होगी। <laughs> यानी उपचुनाव के लिए जो जीता हुआ कैंडिडेट है, अगर वो एक सीट को छोड़ता है तो अगर वो विधानसभा कैंडिडेट है तो वो पाँच लाख रुपए देगा उस उपचुनाव के लिए, और अगर उसने अपनी लोकसभा सीट छोड़ा है तो उस उपचुनाव के लिए वो दस लाख देगा। इससे क्या होगा, थोड़े से हतोत्साहित होंगे। अगर ऐसा मॉनिटरी ऑब्लिगेशन लगा दिया जाएगा तो सोच समझ करके कोई खड़े होगा, कम से कम इसका पॉलिटिकल मिसयूज तो नहीं होगा। तो या तो भाई बैन लगा दो, या तो इस तरह की आप मॉनिटरी चीज़ें रख दीजिए, लाइबिलिटी, मॉनिटरी लाइबिलिटी, जिससे लोग सोच समझ कर ही दो जगहों से खड़े होंगे, वरना नहीं। ठीक है, समझ में आई बात। ये इंपॉर्टेंट चीज़ हाईलाइटेड रही लास्ट वीक, इसलिए मैंने इस चीज़ को कवर किया है। ये आपके पॉलिटी के सेक्शन के लिए भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपके कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन से रिलेटेड है, इसलिए इसको अच्छे से समझें, नोट डाउन करें, नोट्स बनाएं, ठीक। सो दैट इज इट, इस न्यूज़ में इतना ही। बढ़ते हैं हम अगली न्यूज़ में। अगली न्यूज़ है वेस्टर्न जोनल काउंसिल की समिट, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ इनकी कॉन्फ्रेंस थी, वो दमन एंड दीव के दीव में आयोजित की गई है और उसमें कुछ महत्वपूर्ण जो तटीय मुद्दे हैं, पश्चिमी तट से संबंधित जितने मुद्दे हैं, उन पर चर्चा की गई। तो पहले ये जो लिखा है इसको हम पढ़ लेते हैं। गृह मंत्री ने दीव में वेस्टर्न जोनल काउंसिल की ट्वेंटी फिफ्थ बैठक की अध्यक्षता की और ये जो बात के पॉइंट्स हैं वो ये हैं कि इस कॉन्फ्रेंस में क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ों पर फैसला हुआ। पहला, बैंकिंग सर्विसेज को सुधारने की बात की गई, रूरल एरियाज में बैंकिंग सर्विस सुधारी जाएगी। दूसरा, दूसरा जो बेनिफिशियरी वर्ड था वो था, ये बेनिफिशियरी सेक्शन था वो था महिलाएं और बच्चे। महिलाओं और बच्चों से रिलेटेड जितने यौन अपराध हैं उन मामलों को सही तरीके से डील किया जाएगा, इस पर आम सहमति बनी, उस पर निगरानी रखी जाएगी, उनका सोल्यूशन निकाला जाएगा। ठीक है, तो यौन अपराधों को नियंत्रित करने की बात हुई, बैंकिंग सर्विसेज को सुधारने की बात हुई। तीसरा, गहरे समुद्रों में समुद्री मछुआरों की पहचान का सत्यापन किया जाएगा। वेस्टर्न कोस्ट की बात है तो समुद्र से जुड़ी समस्याएं भी इसमें ली गई। गहरे समुद्रों में बड़े पैमाने पर बचाव अभियान के लिए तटीय राज्यों द्वारा स्थानीय आपातकालीन योजनाओं का विकास और सार्वजनिक खरीद में वरीयता के माध्यम से मेक इन इंडिया पहल का प्रोत्साहन करना। ठीक है, तो जो भी गहरे समुद्र में अभियान चल रहे हैं उनमें मेक इन इंडिया को एम्प्लाई करना, उसके अलावा वहाँ पर बड़े पैमाने पर योजना के तहत बचाव अभियान चलाना, ये भी एक आम सहमति बनाई गई। उसके अलावा सीमा सुरक्षा, बुनियादी ढांचा है ना, border security, basic infrastructure, transport और पश्चिमी राज्यों में उद्योग, इन चीज़ों से रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट ट्रीटीज साइन की गई, कुछ इंपॉर्टेंट फैसले लिए गए। ठीक है, तो डायनेमिक पार्ट आपका ये है कि 25वीं बैठक हुई, वेस्टर्न जोनल काउंसिल की हुई, दीव में आयोजित की गई और इन पर्टिकुलर मुद्दों पर चर्चा हुई, इन पर्टिकुलर मुद्दों पर फैसले लिए गए। ठीक, अब आपका इसमें डायनेमिक से ज़्यादा स्टैटिक पार्ट इंपॉर्टेंट है कि भाई ये जोनल काउंसिल होती क्या है। तो इसके लिए हम स्लाइड पलटते हैं और देखते हैं। आपकी कॉन्स्टिट्यूशन का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जोनल काउंसिल। यहाँ पे भी चीज़ें ज़्यादा थी करके थोड़ा छोटा छोटा फॉन्ट में लिखा है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आप इसे बाद में जूम करके देख सको। ठीक है, लेकिन मैं इसे पढ़कर बताऊंगी ताकि अगर आप रिलेट कर रहे हैं, अभी आप अभी फिलहाल पढ़ रहे हैं तो मैं पढ़ करके बताऊंगी तो आप समझ पाएंगे। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन के प्रीलिम्स के लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हालांकि ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। सबसे पहला पॉइंट जो ऊपर लिखा हुआ है वो यही कि क्षेत्रीय परिषद, जिसको हम इंग्लिश में जोनल काउंसिल कहते हैं, क्षेत्रीय परिषद या जोनल काउंसिल एक वैधानिक निकाय है, यानी लीगल बॉडी है, संवैधानिक नहीं। मतलब ये कॉन्स्टिट्यूशन के किसी आर्टिकल में नहीं दी गई है, एक पर्टिकुलर अधिनियम से बनी है। अगर किसी लॉ को पास करके, पार्लियामेंट के किसी लॉ को पास करके किसी बॉडी को बनाया जाता है तो आप उसको लीगल बॉडी या वैधानिक निकाय कहते हो। और अगर किसी कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल के तहत कोई बॉडी बनी है, जैसे कि इलेक्शन कमीशन, फाइनेंस कमीशन, कोई ना कोई आर्टिकल के तहत बनी है ना वो, तो उसको आप कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कहते हो। तो याद रखिएगा कि zonal council is a non constitutional body, गैर संवैधानिक निकाय है। It is a legal body क्योंकि एक लॉ के तहत बनी है। कौन सा लॉ है? राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956, 1956 का स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत ये बनाया गया। ठीक ठीक, तो 1956 के स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत जोनल काउंसिल का गठन किया गया। ये एक तरह की वैधानिक बॉडी है और इंडिया के जितने स्टेट्स हैं उनको 5 जोन्स में डिवाइड कर दिया गया। क्या कहा मैंने? इंडिया के जितने स्टेट्स हैं उनको 5 जोन में डिवाइड कर दिया गया। नॉर्थ, साउथ, सेंटर, ईस्ट और west. North, south, centre, east और वेस्ट, ऐसे पांच जोन्स में इनको डिवाइड कर दिया गया और सबका एक एक मुख्यालय रखा। जैसे कि जो नॉर्थ है इसका मुख्यालय है न्यू दिल्ली, जो साउथ जोनल काउंसिल है उसका मुख्यालय है चेन्नई, जो सेंट्रल जोनल काउंसिल है उसका मुख्यालय है आपका इलाहाबाद, ठीक, जो वेस्ट है उसका जाहिर सी बात है मुंबई, ठीक, और जो ईस्ट है इसका है कोलकाता। तो नॉर्थ का दिल्ली, साउथ का चेन्नई, ईस्ट का कोलकाता, वेस्ट का मुंबई, सेंटर का इलाहाबाद। ये पांच जोनल काउंसिल्स, एक एक जोन में कई सारे नॉर्थ के स्टेट्स आएंगे, फिर साउथ के स्टेट्स आएंगे, ऐसे करके सभी जोन्स को बना दिया गया और उसका एक एक हेडक्वार्टर रख दिया गया। ठीक है, इन्हें बनाए जाने का उद्देश्य साफ है एकदम, सिंपल शब्दों में कहूँ तो जितने राज्य गठित हुए इनका आपस में कोऑपरेशन कोऑर्डिनेशन बनाए रखना, इनकी आपसी कोई डिस्प्यूट है तो उसको रिजॉल्व करना, उस पर्टिकुलर क्षेत्र का विकास करना, उस क्षेत्र की समस्याओं का निराकरण करना, तो एक रीजनल ग्रुप बन जाए जो उस पर्टिकुलर क्षेत्र के विकास और समस्याओं के ऊपर निगरानी रखे, इसलिए जोनल काउंसिल को बनाया गया था। सिंपल सी बात है। बाकी साहित्यिक लैंग्वेज में आपको यहाँ पर भी मिल जाएगा कि क्या इसके उद्देश्य है, लेकिन सिंपल सी बात यह है कि उस रीजन का, उस क्षेत्र का विकास करना और क्षेत्र की समस्याओं का निराकरण करना, ताकि एक छोटा ग्रुप हो जो कि इस चीज़ को एग्जीक्यूट कर पाए, इसलिए जोनल काउंसिल्स बनाए गए थे इस पर्टिकुलर एक्ट के तहत। ठीक, तो देखो उद्देश्य में लिखा है जो अभी मैंने कहा, राष्ट्रीय एकीकरण को साकार करना, तीव्र राज्य संचेतना, क्षेत्रवाद तथा विशेष प्रकार की प्रवृत्तियों के विकास को रोकना, केंद्र एवं राज्यों के विचारों एवं अनुभवों का आदान प्रदान करने तथा सहयोग करने के लिए सक्षम बनाना, विकास परियोजनाओं के सफल एवं तीव्र निष्पादन के लिए राज्यों के बीच सहयोग के वातावरण की स्थापना करना। बड़े बड़े भारी भरकम शब्द हैं जो इसके लिए अगर आप लिखते हैं तो काम आते हैं, बाकी साधारण तो, तो वही है जो अभी मैंने आपको बताया, उद्देश्य यही था। तो ये है क्षेत्रीय परिषदें या जोनल काउंसिल, पांच है। उसके बाद आपका ना ये पांच के अलावा ऐसा हुआ 1971 में एक नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल और बनाई गई। हालांकि इसका नाम जोनल काउंसिल नहीं रखा गया, पर काम वैसे ही करती जैसे पांच काउंसिल करते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं जो पांच काउंसिल है ना, इसमें वो सेवन सिस्टर स्टेट्स, हमारे उत्तर पूर्वी राज्य जितने हैं ना, उसको शामिल नहीं किया गया था। तब उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए भी चीज़ ज़रूरी थी, इसलिए बाद में उन्नीस सौ इकहत्तर में उत्तर पूर्वी राज्यों यानी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लिए भी काउंसिल बनाई गई, नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल, और इसे नॉर्थ ईस्टर्न जोनल काउंसिल नहीं बोलते। और याद रखना इसका जो हेडक्वार्टर था वो था शिलोंग, शिलोंग। ठीक है, तो इस तरह से आप देखें तो ऐसी छह काउंसिल है, पांच वो जो 1956 के तहत बनी और एक जो 1971 के तहत बनी। तो आप याद रखेंगे अच्छे से ना कौन सा अधिनियम, this is very important for your static, कौन सा अधिनियम, कितनी जोनल काउंसिल, कौन कौन से उनके हेडक्वार्टर्स। और अगली चीज जो आपको ध्यान में रखनी है वो है इसका कॉम्पोजिशन, इसमें कौन कौन सदस्य होते हैं। तो देखिए, इसके अध्यक्ष होते हैं सेंट्रल होम मिनिस्टर, ठीक है, केंद्रीय गृह मंत्री इन सभी परिषदों के अध्यक्ष होते हैं। उपाध्यक्ष, एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है। तो उपाध्यक्ष कौन होगा? प्रत्येक क्षेत्रीय परिषद में शामिल किए गए राज्यों के मुख्यमंत्री रोटेशन से एक समय में एक वर्ष की अवधि के लिए इस अंचल के आंचलिक परिषद के उपाध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं, ठीक है। तो ऐसा है कि मान लीजिए नॉर्थ है, तो मान लीजिए आप कह सकते हैं दिल्ली, हरियाणा, उत्तराखंड, पंजाब, ये जो पूरा जोन होगा, जम्मू कश्मीर, ये पूरा जोन नॉर्थ जोन कहलाएगा। अब ये अलग-अलग स्टेट्स हैं, अलग-अलग यूनियन टेरिटरीज हैं, उनके कोई ना कोई प्रमुख होंगे, मुख्यमंत्री होंगे, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर नॉर्थ जोन के अंदर जितने स्टेट्स आते हैं उनके जो मुख्यमंत्री हैं वो एक-एक साल के लिए, टर्न बाय टर्न एक-एक साल के लिए उस जोन के काउंसिल के उपाध्यक्ष रहते हैं। इंडिया में जो पूरी छह जोन्स हैं, जोनल काउंसिल है, उनका अध्यक्ष तो हमेशा गृह मंत्री होगा। इसलिए अभी मैंने कहा गृह मंत्री ने अभी इसकी बैठक की अध्यक्षता की, क्योंकि अगर इसको एड्रेस करेंगे कोई, कभी भी बैठक होगी तो उसके चेयरमैन हमेशा गृह मंत्री रहेंगे क्योंकि वो अध्यक्ष है। तो central home minister is the अध्यक्ष, ये आपको ध्यान में रखना है। बाकी हर जोन के कोई ना कोई अलग-अलग उपाध्यक्ष होंगे और वो एक-एक साल में बदलते जाएंगे, और वो उपाध्यक्ष उस जोन में आने वाले राज्यों के मुख्यमंत्री होंगे एक-एक साल के लिए, टर्न बाय टर्न। समझ में आई बात? ठीक। तो एक अध्यक्ष हो गया, एक उपाध्यक्ष हो गया और सदस्य मुख्यमंत्री और प्रत्येक राज्य से राज्यपाल द्वारा यथानामित दो अन्य मंत्री और परिषद में शामिल किए गए एक संघ राज्य क्षेत्रों से दो सदस्य। तो उस पर्टिकुलर जोनल काउंसिल में उस जोन के जितने भी स्टेट्स हैं उनके मुख्यमंत्री और जो भी आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं उसके दो सदस्य, और साथ ही साथ उस राज्य के राज्यपाल ने उस स्टेट से अगर किसी मंत्री को नामित किया है तो वो भी, जैसे कि मान लीजिए छत्तीसगढ़, मान लीजिए वो सेंट्रल जोनल काउंसिल में, ठीक है, सेंट्रल जोनल काउंसिल में आता है इलाहाबाद, मतलब उत्तर प्रदेश आता है, उत्तराखंड आता है, मध्य प्रदेश आता है, छत्तीसगढ़ आता है, ये सब सेंट्रल वाले में आता है। तो ये जो सेंट्रल जोनल काउंसिल है इसमें मान लीजिए छत्तीसगढ़ से मुख्यमंत्री तो जोनल काउंसिल के सदस्य होंगे ही, साथ ही साथ यहाँ के गवर्नर द्वारा यहाँ के जो मंत्री हैं छत्तीसगढ़ के मंत्री, उनमें से कोई एक और मंत्री भी जोनल काउंसिल का सदस्य होगा, ठीक है। तो ये है अध्यक्ष, ये उपाध्यक्ष, ये है सदस्य, ये है जोनल काउंसिल। इतनी बातें आपको स्टैटिक के लिए ध्यान में रखनी अलॉन्ग विद द न्यूज़ कि अभी वेस्टर्न जोनल काउंसिल यानी जिसका हेडक्वार्टर आपका मुंबई है, उसकी बैठक आयोजित की गई दमन एंड दीव के दीव में, ठीक। सो दैट इज इट, ये थी न्यूज़। अब बढ़ते हैं हम आगे लास्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ पर, वो है राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सेवा वितरण आकलन 2021 यानी national e governance service delivery assessment NESDA 2020।
वन, जिसका दूसरा संस्करण जारी किया गया। तो भाई क्या है, नाम से समझ में आता है। देखो जब चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट लगती हैं, नाम को डिकोड करने की कोशिश करिए। National e governance service delivery assessment. E governance सभी जानते हैं, गवर्नमेंट की जितनी फैसिलिटीज़, जितनी सुविधाएं इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से मिल रही है, गवर्नमेंट प्रशासन की जो भी कार्य इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से कर रही है, जिसमें वो इंटरनेट का, जिसमें ऑटोमेशन का, कंप्यूटर्स का सहारा ले रही है, वो सारा आपका ई गवर्नेंस में आता है। ठीक है, तो आपका ह्यूमन रिसोर्सेज के जगह जहाँ पे डायरेक्टली कंप्यूटर्स के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए सरकारी सुविधाओं का डिसबर्समेंट होता है, ऐसी सभी सर्विसेज को आप ई गवर्नेंस कहते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर असेसमेंट है, इसी ई गवर्नेंस का एक आकलन है कि गवर्नमेंट ने ई गवर्नेंस के तहत जो भी सेवाएं, यानी जो भी सर्विसेज दी, उनकी जो डिलीवरी हुई लोगों को, वो कितनी सफल रही, कितनी असफल। मैं रिपीट करती हूँ, क्या कहा मैंने, नाम से हमको ये समझ में आ रहा है कि एक ऐसा सर्वे है जो ये बता रहा है कि गवर्नमेंट की जो ई गवर्नेंस स्कीम थी, ठीक है, वो कितनी सक्सेसफुल रही। आप जानते हैं कि डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के तहत इंडिया में कई सारी सर्विसेज को ई गवर्नेंस से जोड़ दिया गया। ठीक है, एक तरह का अगेन गुड गवर्नेंस से रिलेटेड ये एक पार्ट है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट से रिलेटेड ये स्टेप है। डिजिटल डिजिटल इंडिया प्रोग्राम एक बहुत ही एम्बिशियस प्रोग्राम है गवर्नमेंट का, और जिसमें ई गवर्नेंस को बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है। तो इसी डिजिटल डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के तहत ई गवर्नेंस की जितनी फैसिलिटीज़ और सर्विसेज गवर्नमेंट ने दी हैं, चाहे वो आम नागरिकों को हो, चाहे वो मार्केट को हो, जो भी सर्विसेज दी हैं, उसकी सर्विसेज कितने अच्छे से डिलीवर हुई, उसका असेसमेंट है, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, तो ऐसा है कि ये इसका दूसरा सर्वे का रिजल्ट है। पहला इसका संस्करण सन 2019 में लॉन्च किया गया था और ये दूसरी रिपोर्ट है जो इस बार जारी हुई। ये जारी कौन करता है? कार्मिक, लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय। ठीक है, पेंशन एंड पर्सनल जो मिनिस्ट्री होती है, ये पर्टिकुलर आकलन करता है। ये इसका दूसरा संस्करण है। डिजिटल सरकार को उत्कृष्ट बनाने के लिए प्रशासनिक सुधार एवं लोक शिकायत विभाग, जिसे हम DARPCG द्वारा इसे संचालित किया जाता है। तो ये पहल इस पर्टिकुलर विभाग की है, प्रशासनिक सुधार एवं लोक शिकायत विभाग। इसके तहत क्या होता है, छह चीज़ें, मतलब आप कह सकते हैं ये जो पूरा सर्वे किया जाता है उसमें छह सेक्टर्स में जो गवर्नमेंट की सर्विसेज दी जा रही हैं उनका आकलन होता है। छह सेक्टर्स में गवर्नमेंट की जो सर्विसेज दी जा रही है ई गवर्नेंस के माध्यम से, उनका आकलन होता है। तो वो कौन से सेक्टर्स हैं? Finance, labour, employment, education, लोकल गवर्नमेंट, ठीक है, and utility, social welfare. Social welfare के अंडर आपका एग्रीकल्चर एंड हेल्थ भी आ जाएगा और इसके अलावा एनवायरनमेंट। तो भाई गवर्नमेंट की जितनी स्कीम्स हैं उसमें ज़्यादातर आप देख सकते हैं या तो वो एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, हेल्थ से रिलेटेड है, सोशल वेलफेयर से रिलेटेड है, या फिर वो आपकी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट से रिलेटेड है। उसके अलावा आपका एजुकेशन से रिलेटेड है, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है, श्रम से यानी लेबर से रिलेटेड है और फाइनेंस से रिलेटेड है। तो ये जो छः सेक्टर्स हैं, छः क्षेत्र जो इसको ई गवर्नेंस के ज़रिए लोगों तक पहुंचाया जा रहा है, जिसकी सर्विसेज, उसमें हम कितने सफल हो कितने नहीं, इसका एक सर्वे रिजल्ट जारी हुआ है। ये आपका डायनेमिक पार्ट है, ठीक ठीक। अब इसमें जो भी सर्विसेज दी गई उनको दो तरीके से कैटेगराइज किया जाता है, एक है जी टू बी, एक है G to C. G to B मतलब गवर्नमेंट टू बिजनेस, दूसरा है गवर्नमेंट टू सिटीजन। यानी ये जो योजना है सिर्फ ऐसी नहीं है कि टारगेट सीधा सीधा सिटीजन को करती है। गवर्नमेंट की कई ऐसी योजनाएं हैं जो इस फ्रेमवर्क के इन क्षेत्रों के अधीन आती है, जो सीधा सीधा किसी बिजनेस को सीधा सीधा टारगेट करती है, डायरेक्ट सिटीजन को ना करके। वो गवर्नमेंट की फैसिलिटीज़ किसी बिजनेस के लिए भी हो सकती हैं। तो गवर्नमेंट टू बिजनेस भी फैसिलिटीज़ हैं, गवर्नमेंट टू यानी हो सकता है गवर्नमेंट दुकानदारों को, व्यापारियों को भी कुछ सुविधाएं दे रही है, ठीक है, गवर्नमेंट कुछ ट्रेड यूनियंस को भी सुविधाएं दे रही है, कंपनीज को भी सुविधाएं दे रही है, और गवर्नमेंट ऐसी भी सुविधाएं दे रही है, ऐसी भी सर्विसेज दे रही है जो आम लोगों से संबंधित है। तो ऐसी सर्विसेज जो बिजनेस के लिए है और ऐसी सर्विसेज जो सिटीजन के लिए, ऐसी G to B, G to C जितनी भी सर्विसेज हैं उनका एक असेसमेंट किया गया कि कितनी फ्रूटफुल रही, कितनी बेनिफिशियल रही, ठीक। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड बात है जो आपकी डायनेमिक पोर्शन में पूछा जा सकता है वो ये कि जम्मू कश्मीर ई गवर्नेंस सेवाओं के वितरण में भारत के सभी केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ऊपर रहा। यस, ठीक है, ई गवर्नेंस की जो भी सर्विस डिलीवरी है उसमें अगर सबसे टॉप पर कोई रहा तो वो है Jammu and Kashmir. This is the most important thing जो आपको इस डायनेमिक पोर्शन से लेकर के जाना है। तो भाई सेकंड सर्वे था, पहला 2019 में हुआ। किस चीज़ का सर्वे मैंने आपको बता दिया, सेक्टर कौन से शामिल है वो बता दिया, कैटेगराइजेशन बता दिया, किसके द्वारा संचालित होता है, कौन सर्वे करता है, और जम्मू कश्मीर इसमें टॉप पर रहा, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक। अब इसमें आपको कुछ चीज़ें, डेटा जो है उसको थोड़ा सा मैंने डिटेल में बता दिया है आपको कि जो भी मैं सर्विसेज बता रही हूँ 2019 के हिसाब से थी, जो मैं छः क्षेत्र बता रही हूँ ना, तो वो 2019 के हिसाब से थी। 2021 के जब आंकड़े जारी हुए तो इनमें कुछ और सेक्टर्स को जोड़ा गया और उस सेक्टर्स की कुछ और सेवाओं को जोड़ा गया। देखिए अभी हमने पढ़ा था कि छः सेक्टर्स थे, ठीक है, वो छह सेक्टर्स कौन कौन से थे? एनवायरनमेंट था, लोकल गवर्नेंस एंड यूटिलिटी था, लेबर था, एजुकेशन था, ठीक है, एनवायरनमेंट फिर से रिपीट हो गया, और सोशल वेलफेयर था। ठीक है, तो ये सेक्टर्स थे शुरुआत से। ठीक, अब इसमें क्या हुआ, ये ओरिजिनल फ्रेमवर्क में ये छह सेक्टर थे। 2021 का जो सर्वे हुआ इसमें तीन सेक्टर की गवर्नमेंट की जो सुविधाएं उसको और ऐड किया गया, जिसमें टूरिज्म ऐड किया गया, पब्लिक प्रोक्योरमेंट यानी कि जो जन खरीदी होती है, सरकार जो धान की खरीदी या कह सकते हैं फसलों की खरीदी करती है, वो भी, वो सेक्टर को भी शामिल किया गया, तो टूरिज्म शामिल किया गया, उसके अलावा जन खरीदी को शामिल किया गया, होम एंड सिक्योरिटी शामिल किया गया। ये तीन सेक्टर्स में भी गवर्नमेंट जो ई गवर्नेंस के ज़रिए सर्विसेज दे रही हैं वो भी कितनी सफल असफल रही, इनका भी आकलन हुआ। तो देखिए ओरिजिनल छह सेक्टर्स थे, उसमें ये तीन सेक्टर्स जोड़े गए हैं, ये याद रखिए। और इनमें आप देखेंगे जो तीन नए सेक्टर जुड़े हैं, इन तीन नए सेक्टर की एग्जैक्टली कौन सी सर्विसेज का आकलन हुआ। तो ऐसा था कि सन 2019 में जो पहला संस्करण जारी हुआ उसमें कुल मिलाकर के 48 सर्विसेज थे, देर वर 48 सर्विसेज। ठीक है, राज्यों को और केंद्र शासित प्रदेशों को गवर्नमेंट की तरफ से जितनी सर्विसेज ई गवर्नेंस के माध्यम से मिली उनमें कुल मिलाकर के 48 सर्विसेज थी 2019 में, जो उन छह सेक्टर से रिलेटेड थी। अब इस बार जो तीन नए सेक्टर्स शामिल हुए तो उन 48 सर्विसेज में एक एक सेक्टर में ये कुछ सर्विसेज और ऐड हुई हैं। जैसे पब्लिक प्रोक्योरमेंट जोड़ा गया तो उसमें से online bidder enrolment, online bid submission, tender result announcement, इन तीन सर्विसेज को ऐड किया गया, इसका भी सर्वे किया गया। होम एंड सिक्योरिटी सेक्टर को जोड़ा गया तो complaint registration, request for FIR copy, missing person registration, ये सब ऑनलाइन माध्यम से होता है। तो ये सर्विस कितनी कारगर रही इस बार उसका भी एनालिसिस हुआ, 2019 में नहीं हुआ था। ठीक है, और टूरिज्म में certificate issuance as approve state tour operator, registration of hotel guest and etcetera, ये वाली एक्स्ट्रा सर्विसेज हैं जो 2021 में असेसमेंट में एक्स्ट्रा जोड़ी गई कि कितना ये कारगर साबित हुई है ई गवर्नेंस के माध्यम से। ओरिजिनली अड़तालीस सर्विसेज छः सेक्टर थे, इस बार तीन नए सेक्टर्स जोड़े गए और तीनों सेक्टर्स की इतनी इंपॉर्टेंट सर्विसेज जोड़ी गई। ठीक है, क्लियर है? तो ये याद रखिए। उसके अलावा याद रखें कि ना ये स्टेट और यूनियन टेरिटरीज की है, लेकिन अगर आप सेंट्रल मिनिस्ट्रीज की सर्विसेज देखें, केंद्रीय मंत्रालयों की सर्विसेज, तो उसमें ऐसा है कि उसमें टूरिज्म को नहीं जोड़ा गया, इसमें होम एंड सिक्योरिटी और पब्लिक प्रोक्योरमेंट, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों तक जो ई गवर्नेंस के माध्यम से सेक्टर प्रोवाइड किए जा रहे थे, इससे पहले वाला चार्ट उससे संबंधित था। पर केंद्र सरकार, केंद्रीय मंत्रालयों द्वारा जो भी ई गवर्नेंस सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं, उनमें ये वाले सेक्टर शामिल हैं जिनमें होम एंड सिक्योरिटी और पब्लिक प्रोक्योरमेंट यानी कि आपकी जन खरीदी और ये होम एंड सिक्योरिटी को एक्स्ट्रा शामिल किया गया है और उनकी ये वाली सर्विसेज एक्स्ट्रा शामिल की गई हैं। जैसे पब्लिक प्रोक्योरमेंट में central public procurement portal, Government e market place, home and security का डिजिटल पुलिस सिटीजन सर्विसेज, ये सारे इनकी ई गवर्नेंस फैसिलिटीज हैं इन पर्टिकुलर सेक्टर की जो सेंट्रल मिनिस्ट्रीज द्वारा संचालित होती हैं। वो पहले वाली स्टेट और यूनियन टेरिटरीज द्वारा संचालित थी, ये सेंट्रल मिनिस्ट्रीज द्वारा संचालित है। तो वो 48 सर्विसेज जो स्टेट और यूनियन टेरिटरीज की थी उसमें वो तीन सेक्टर की वो वाली सर्विसेज जोड़ी गई। और यहाँ पर ओरिजिनली सेंट्रल मिनिस्ट्रीज की 23 सर्विसेज थी, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की 48 सर्विसेज थी जो ई गवर्नेंस के माध्यम से डिसबर्स की जा रही थी, और सेंट्रल मिनिस्ट्री की 23 सर्विसेज थी 2019 में, जिसमें आपका दो सेक्टर जोड़ा गया, पब्लिक प्रोक्योरमेंट और होम सिक्योरिटी, और उनकी ये वाली सर्विसेज जोड़ी गई। Plus already existing social welfare में एक नई सेवा जोड़ी गई, भविष्य पेंशन योजना। तो ये भी, ये सेक्टर पहले से था, सोशल वेलफेयर पहले भी सेंट्रल मिनिस्ट्री के अंडर था, बट इसके अंडर ये वाली सर्विस नई जोड़ी गई। तो देखो राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए इसके पहले वाली स्लाइड की एक्स्ट्रा सर्विसेज साइड में दी गई हैं, और सेंट्रल मिनिस्ट्रीज द्वारा जो भी आपकी ई गवर्नेंस की जा रही है उसके तहत ये नई सर्विसेज जोड़ी गई। तो ऑलरेडी उसमें 48 थी, इसमें ऑलरेडी 23 थी, उसमें आपके दो सेक्टर, उसमें तीन सेक्टर जोड़े गए, इसमें दो सेक्टर जोड़े गए, और एक सेक्टर की एक एक्स्ट्रा स्कीम भी जोड़ी गई। जो मैंने कहा उसे रिपीट मोड में सुनिए, अगर एकदम से एक बार में ना समझ में आए एक बार इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और इससे पहले जो स्लाइड है उसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और एक बार खुद से उसको स्टडी करने की कोशिश करिए। पहले इसको स्क्रीनशॉट लो, फिर इसका स्क्रीनशॉट लो, ठीक है। तो जो मैंने कहा उसे लिंक करके देखिएगा, आप समझ जाएंगे कि आपको इसको कैसे ढालना है अपने आंसरों में और कैसे आपको इसको समझना है, कैसे याद करना है। ठीक, देखिए हम अभी तक, आप कहेंगे कि इतना डिटेल क्यों, अभी तक हम ये नहीं प्रेडिक्ट कर सकते कि आने वाला प्रीलिम्स किस हद तक जा सकता है, तो बेहतर है हम अपने आप को हर हद तक तैयार रखें। ये नहीं कहती मैं कि इसको भी उतनी ही शिद्दत से आप पढ़ें जितने आपके कॉमन सब्जेक्ट्स, इनमें कुछ हैं, जैसे अभी दो तीन न्यूज़ के जो स्टैटिक पार्ट है वो तो आपको पढ़ना है ही, वो बिल्कुल चांसेस बनते हैं, पर कुछ ऐसी चीज़ें जिसकी इतनी डिटेल है ये आप बना कर के रखो। आप अगर आपके मेन वाले स्टडी को कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद इन चीज़ों को भी ध्यान रखें कि इनकेस ऐसा कोई क्वेश्चन आ गया तो फिर आपको एक एज मिल जाएगा दूसरे स्टूडेंट से जिसने इसको प्रिपेयर नहीं किया है। क्योंकि अगर आप यूपीएससी का फॉर्मेट देखेंगे तो भाई ये सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो कल को अगर पीएससी जिस तरह से इस बार उसने फॉर्मेट चेंज किया प्रीलिम्स के, वैसे अगर डीप में जा कर के वो पूछता है आपके current affairs के क्वेश्चंस को, और ये सीधा सीधा गवर्नेंस से रिलेटेड है, तो कौन से सेक्टर्स हैं, क्या मतलब होता है जी टू बी का, क्या मतलब है जी टू सी का, अगर ऐसा कुछ पूछने लगा तो आपको ये सारी चीज़ें मदद करेंगी। तो समझने के लिए भी ज़रूरी है और लास्ट मोमेंट रिवीजन कर लें अगर आपके पास समय बचे, ठीक है। तो ये है, और उसके अलावा आखिरी में हम ये देख लेते हैं कि कौन-कौन से असेसमेंट फ्रेमवर्क थे, मतलब सीधा-सीधा कौन-कौन से पैमानों पर सर्विस का असेसमेंट हुआ, सर्वे किन पैमानों पर हुआ। देखा गया कि उन सर्विसेज, ई गवर्नेंस मेरे ख्याल से अब तक सब समझ रहे हो ना, पता चला पूरा सुन रहे हो पर ई गवर्नेंस समझ नहीं रहे हो। अरे कई चीज़ों की गवर्नमेंट पोर्टल्स हैं, गवर्नमेंट क्या है ऑनलाइन माध्यम से आपके फॉर्म भी भराती है, ऑनलाइन माध्यम से आपको पैसे भी देती है, ऑनलाइन माध्यम से आपको दूसरी घर की फैसिलिटीज़ भी देती है, लोन की फैसिलिटीज़ देती है, पेंशन की फैसिलिटीज़ देती है, ठीक है। अ, कई सारे जो मंत्रालय हैं, कई सारे जो विभाग हैं, उनकी जानकारी आप हासिल कर सकते हो, एप्लीकेशंस दायर कर सकते हो। तो वेबसाइट इंटरनेट के माध्यम से आप गवर्नमेंट की जितनी सुविधाओं का लाभ ले सकते हो, गवर्नमेंट जो अपना एडमिनिस्ट्रेशन इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से चला रही है, हम उसकी बात कर रहे हैं। तो भाई उसने अपनी सर्विसेज कितनी प्रभावी तरीके से आप तक पहुंचाई, इसका सर्वे है। तो सर्वे के पैमाने क्या है, वो क्या देखेगी कि आपने उनकी सर्विसेज को कितने अच्छे से एक्सेस कर पाया, एक्सेसिबिलिटी क्या थी, क्या हर कोई इसको एक्सेस कर पाया। दूसरी चीज़, कंटेंट जो चाहिए उस पर्टिकुलर वेबसाइट में वो है कि नहीं, ईज ऑफ यूज़, बहुत कॉम्प्लेक्स तो नहीं बना दिया, क्या एक आम इंसान उसका यूज़ कर पा रहा है कि नहीं। इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, उसका सिक्योरिटी और प्राइवेसी जो सेक्टर है वो कितना मजबूत है। एंड सर्विस डिलीवरी कैसी है, इंटीग्रेटेड सर्विस डिलीवरी कैसी है, स्टेटस एंड रिक्वेस्ट ट्रैकिंग, आप कोई रिक्वेस्ट डालते हैं तो उसको कैसे ट्रैक किया जाता है, प्लस ये चीज़ें, ओपन गवर्नमेंट डेटा क्या है, इलेक्ट्रॉनिक पार्टिसिपेशन कितना हो रहा है, कितना एक्टिव है वो e portal, align to NDA, जो INDEA है इसका फुल फॉर्म होता है इंडिया एंटरप्राइज आर्किटेक्चर। जब डिजिटल इंडिया प्रोग्राम चलाया गया था तब इंडिया एंटरप्राइज आर्किटेक्चर बनाया गया था। ये एक तरह का फ्रेमवर्क है, एक आर्किटेक्चर, एक स्थापत्य है जो गवर्नमेंट के इस डिजिटल इंडिया प्रोग्राम को क्रियान्वित करता है। अब आप एक मान लीजिए शहर को चलाना चाहते हैं तो पहले शहर की अधोसंरचना बनाएंगे, वहाँ पे आप बड़ी पब्लिक बिल्डिंग्स बनाएंगे, वहाँ पे आप कॉलोनीज बनाएंगे, तब जाकर तो शहर चलेगा। तो बस वही चीज़ है इनकी ई गवर्नेंस प्रोग्राम को चलाने के लिए जो पूरा फ्रेमवर्क बनाया गया, जो आर्किटेक्चर या स्थापत्य बनाया गया, उसी को कहा गया इंडिया एंटरप्राइज, एंटरप्राइज आर्किटेक्चर। ये डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के टाइम में बनाया गया था, इसी के तहत वो सारी ई गवर्नेंस फैसिलिटीज़ आपको दी जाती हैं। तो ये इंडिया एंटरप्राइज आर्किटेक्चर के साथ कितना अलाइंड है वो पर्टिकुलर पोर्टल जिसके जरिए सर्विस प्रोवाइड की जा रही है। एसडीजी के जो गोल है, एसडीजी मतलब sustainable development goal, sustainable development goal, जो सतत विकास का हमारा मोटिव है। आप जानते ही हैं कि सतत विकास हमेशा से, चाहे नेशनल हो चाहे इंटरनेशनल हो, हम हमेशा से एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ हर तरह की स्कीम्स को लेकर के जाते हैं। तो हमारे जो एसडीजी के गोल है, सतत विकास का गोल, इससे कितना ज़्यादा हमारा ये जो ई गवर्नेंस की स्कीम है वो अलाइंड है, उससे अलाइनमेंट देखा गया।
लिवरेजिंग इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज, जितनी जितनी नई टेक्नोलॉजीज इस माध्यम में आ रही है क्या हम उसका उपयोग कर पा रहे हैं, ये भी देखा गया। साइबर रेजिलियंस, मतलब इनकी जितनी ई गवर्नेंस स्कीम है वो साइबर अटैक से कितनी इम्यून है, मतलब अगर मान लीजिए उन पर्टिकुलर वेबसाइट्स या पोर्टल्स पर किसी तरह का साइबर अटैक होता है तो उसकी सिक्योरिटी किस लेवल तक की है, उसकी इम्यूनिटी किस लेवल तक की है, उन साइबर अटैक को किस हद तक रोक सकता है। ये सारे पैमाने हैं उन पोर्टल्स को, उन वेबसाइट को या डिजिटल प्रोग्राम के उन सभी ई गवर्नेंस फैसिलिटीज़ को जांचने के लिए। तो जो भी सर्वे हुआ इन सभी पैमानों पर हुआ है। चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। So these are the sectors on which the assessment was done and finally the second like आपका एक पूरा रिपोर्ट जारी हुई जिसमें यूनियन टेरिटरीज में जम्मू कश्मीर जो है उन्होंने टॉप किया। तो इसकी जो दूसरे बाकी स्टैटिक पहलू मैंने आपको बताया कि कौन से सेक्टर्स हैं, ठीक है, और कौन से असेसमेंट क्राइटेरिया हैं, इनको भी आप ध्यान रखें। और आज के सेशन की यही लास्ट न्यूज़ थी। कहीं कोई डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, धीरे से ही सही मैं कोशिश करूँगी आपके डाउट्स को क्लैरिफाई करने की। तो आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। अगले हफ्ते अगले वीक के इंपॉर्टेंट पॉलिटी के current affairs को लेकर मैं नेक्स्ट वीक थर्सडे आपके सामने अपीयर होंगी। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।